हेलो वेयर्स अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाने वाले हैं Aalu Mator Paneer की सब्ज़ी। इसके लिए मैंने 200 ग्राम मटर ले ली है 500 ग्राम मैंने यहाँ पनीर का इस्तेमाल कर रही हूँ और तीन बड़े आलूओं को लेकर मैंने अच्छे से काट कर रख लिया। अब इधर एक कुकर में मैंने दो बड़े चम्मच तेल ले लिया है। जब तेल गर्म हो जाएगा तो उसमें मैंने दो बड़ी प्याज़ों को काट कर इसमें डाल दिया। डालने के बाद हम इसको अच्छे से गोल्डन फ्राई करेंगे। गोल्डन फ्राई जब हमारी प्याज़ें हो जाएँगी तो हम इसमें व्यूअर्स मटर को ऐड कर देंगे। मटर को थोड़ा सा गलने में टाइम लगता है, इसलिए हम इसको खूब अच्छे से फ्राई कर लेंगे। जितने आप अच्छे से इसको फ्राई करेंगे तो फिर ये इजीली गल जाएगी। और आप उसके बाद इसमें मसाला ऐड कीजिए। मैंने एक बड़ा चम्मच इसमें नमक डाला। नमक आप हमेशा अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। एक चम्मच यहाँ पर मैं हल्दी पाउडर का इस्तेमाल कर रही हूँ। एक चम्मच यहाँ मैं कश्मीरी लाल मिर्च इसमें डालने वाली हूँ और उसके बाद मैंने डेढ़ चम्मच यहाँ पर धनिया पाउडर इसमें ऐड कर दिया है व्यूअर्स। अब हम इसमें पानी डालेंगे और पानी डालने के बाद हम मसाले को अच्छे से भून लेंगे। थोड़ा सा पानी डाला है और एक चम्मच यहाँ मैंने भर कर डाला है इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट। सब चीज़ों को चला लिया, थोड़ा सा पानी ऐड किया है और अब इस मसाले को हम मटर के साथ खूब अच्छे से भून लेंगे। हमें ये लो से मीडियम फ्लेम पर करना है और उसके बाद जब हमारा मसाला भुन जाएगा तो अब हम इसमें यहाँ पर एक बड़ा टमाटर मैंने काट कर इसमें ऐड कर दिया। देखिए ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो टमाटर डालें और आप चाहें तो आप इसको स्किप भी कर सकती हैं। जब टमाटर हमारा थोड़ा सा टेंडर हो जाएगा तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट देखिए इसका इंग्रेडिएंट है, इसमें ज़रूर ज़रूर डालिएगा। ये है फ्रेश कर्ड, ये घर में बनी हुई दही है, वो मैं इसमें इस्तेमाल कर रही हूँ। जब आप इसमें Aalu Mator Paneer की सब्ज़ी में दही डालकर बनाएंगी तो बहुत मज़े की बनेगी। इसके बाद हम इसे थोड़ा सा भून लेंगे, फिर उसके बाद जो हमने आलू काट कर रखे हैं वो आलू हम इसमें ऐड कर देंगे, उनको थोड़ा सा चलाएंगे और चलाने के बाद जो पनीर हमने फाइनली क्यूब्स में काट कर रख लिया है उसको हम इसमें ऐड करेंगे। ऐड करने के बाद व्यूअर्स हम आलू मटर पनीर को मसालों के साथ खूब अच्छे से चलाकर मिक्स कर देंगे। बस व्यूअर्स आपसे मेरी हम्बल हम्बल रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ देखिए मुझे आपके साथ की आपके प्यार की बहुत ज़रूरत है। आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। बस अभी हमारा मसाला भुन गया है तो अब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको किस तरह की सब्ज़ी बनानी है। अगर आपको ग्रेवी वाली बनानी है तो आप इसमें एक बड़ा गिलास पानी डाल दीजिए और अगर आपको सूखी सब्ज़ी बनानी है तो आप इसको पानी को उसी के हिसाब से थोड़ा कम डालिए। लेकिन मुझे यहाँ पर ये, क्योंकि मेरे बच्चों को ये Aalu Mator Paneer की सब्ज़ी जो नान के साथ पसंद है तो इसलिए मैंने यहाँ पर ज़्यादा पानी डाला है। मैं ये थोड़ा शोरबे वाली सब्ज़ी बनाने वाली हूँ। तो देखिए दो सीटी हमने इसमें दिला ली है, उसके बाद उसी प्रेशर में हमारी सब्ज़ी बनकर बिल्कुल तैयार हो चुकी है। मेरे बच्चे इसको नान से खाएंगे, इसलिए मैंने थोड़ा सा इसको पतला बनाया है। अगर आप इसमें थोड़ा आपको सूखी हुई सब्ज़ी रखनी है तो आप पानी जो है वो आधा कप इस्तेमाल कर सकती हैं। सिर्फ इतना पानी डालिए कि सब्जियाँ गल जाएँ। उसके बाद आप इसको कसूरी मेथी से गार्निश करिए। आप इसको नान के साथ, पराठे के साथ, पूरी के साथ सर्व कीजिए तो आप यकीन मानिए इतनी मज़े की सब्ज़ी बनेगी कि आपको मज़ा आ जाएगा। बस व्यूअर्स मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। जब तक के लिए खुदा हाफिज़।